हेलो दोस्तों, अगर आपके घर के मुख्य द्वार के सामने कोई गंदा पानी का नाला है तो ये मान लो ये अच्छा नहीं माना जाता। अगर नाला है तो समझ लो आपके घर में बीमारियां पनप सकती हैं और धन का नुकसान हो सकता है। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें, जहाँ भी मकान लें वहाँ पर गंदा पानी का नाला नहीं होना चाहिए या कोई जमावड़ा नहीं होना चाहिए पानी का। दूसरी बात, मकान अगर आप लेने जा रहे हैं तो बिजली का खंभा भी नहीं होना चाहिए, यानी मुख्य द्वार के सामने बिजली का खंभा है तो वो आपकी तरक्की में बाधाएं डालेगा, आपकी सफलताओं को रोकेगा, तो ये भी बात का आप ध्यान रखें। तीसरी बात, आग का जो पेड़ा होता है ना, आग का पेड़, सफ़ेद आंकड़ा नहीं, आग का पेड़ जगह जगह जंगली निकलता है, वो भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके घर के मुख्य द्वार पर जहाँ पर आप मकान ले रहे हैं या पहले से है और आग का पेड़ है तो वो घर में झगड़े कराएगा और आपके घर में शत्रुएँ पैदा करेंगे, यानी आस पड़ोसी भी आपके शत्रु बन जाएंगे, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। तीसरी बात, आपने घर खरीद लिया तो वहाँ पर आपको मेन गेट पर बढ़ती हुई बेल नहीं लगानी है, वो आपकी तरक्की रोकेगी। अब आप कहेंगे कि बढ़ती हुई बेल तो बहुत अच्छी होती है, तो घर के अंदर लगाएं, ना कि बाहर, क्योंकि बाहर अगर गेट पर बढ़ेगी तो वो आपकी तरक्की में बाधाएं आएंगी उससे। और घर के मुख्य द्वार के बाहर पत्थरों का जमावड़ा नहीं होना चाहिए, यानी कोई काम हो रहा है या कंस्ट्रक्शन हो रहा है और पत्थर ही पत्थर पड़े तो वो भी आपके कैरियर में बाधा डालेंगे, असफलता पैदा करेंगे। छठी बात आती है कूड़ेदान। घर के बाहर कोई कूड़ेदान नहीं होना चाहिए। आप घर पर रख रहे हैं छोटा सा कूड़ेदान, वो भी अच्छा नहीं होता। और सोचो अगर आपने कोई मकान ऐसा लिया है वहाँ पर कूड़ेदान ही बड़ा बड़ा सा बना हुआ है, सारे मोहल्ले के लोग डाल लें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि कूड़ेदान भी है वो अशुभ माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार वो आपके घर में लक्ष्मी नहीं आने देता, और जब लक्ष्मी जी नहीं आएंगी तो आपके घर में हर तरह से लड़ाई झगड़ा भी होगा, पारिवारिक झगड़े भी बनेंगे और किसी भी तरह की सुख समृद्धि नहीं आएगी और घर में अशांति का वातावरण बना रहेगा। तो जब भी मकान खरीदें तो इन बातों का विशेष ध्यान रखें।